हालो दोश्टो आज मैं बना रही हूँ परवल की सब्ची तो इस तरह से परवल की सब्ची बनाने पेना खाने में बहुत स्वादिस लगती है और सभी को बहुत पसंद आती है जिन्हें बटल खाना अच्छा लगता है तो आप एक परसी ज़रूर बना के ट्राइ करना तो मै एक कडाही में तेल डाली और उसमें ये कटे वे बरवल को डाल के और एक गोल्डन ब्राउंड होने तक फ्राइ कर लोंगी बहुत टाइम नहीं लगता मेडियम फ्लेम पे इसे फ्राइ करेंगे न तो ढ़कते वे फ्राइ करेंगे तो ये बहुत जल्दी कूक भी हो फिर मैं अलग कडाही में थोड़ा सा ओयल डाली हूं और जीरा लॉंग तेजबता और हरी मिर्च में जीरा लगाके उसे भी डाल दोंगी और जब वो चटक जाएगा तो फिर ये प्यास डाल दोंगी और प्याज को अच्छे से भून दोंगी और फिर मैं इधर और कुप भी हो जाए तो उसी वैसे छोड़के और अब मैं इसमें थोड़ा सा अद्रक लेशन का पेस्ट डालोंगी लगबग एक चम्मच और उसे भी भाल का फ्राई कर लूँगी और फिर मैं इसमें टमाटर डालोंगी नमक डालोंगी और अच्छे से फ्राई कर दोंगी नमक डालने से क्या होता है न कि मेरा प्याज यह मसाला जलता नहीं क्योंकि नमक डालने से टमाटर में वाटर रिलीज हो जाता है इसके बाद मैं इसमें डालोंगी हल्दी पाउडर जीरा पाउडर धनिया पाउडर लाल मिर्च पाउडर डालके और इससे अच्छे से भून लोगी इस वक्त मैं धघूंगी कि नहीं कि मेरा टुमाटर और मेरा जाँ अच्छे तो अच्छे से करें बूत आपटे वे क्यों जा हुआ हैं। डाल के कास्तूरी मैंति इसे हच्छे से हाथ से कर्स करके ठोड़ी Mov jam क Понत्त पत्त सब्यों फ्रेक डालक करें कहें उपर से भी डाले जा या उस वक्त भी डाला जाता है। बट मैं थोड़े पहले डाल दे रही हुआ और फिर मैं इसमें वाटर डालूंगी वाटर अपने कॉर्डिंग डालना जितनी आपको इसमें ग्रेवी चाहिए उसके कॉर्डिंग मैं इसमें अल्मुस्ट एक ग्लास वाटर डाली हूँ और फिर यह जो पटल फ्राइ करके प्रेस बन करके सर्व कर दूंगी आप एक पर ऐसे बना के जरूर ट्राइ करना और बताना आपको कैसा लगा मेरी घर में तो सभी को ऐसे बहुत पसंद है बैसे पटल की हर टाइप की रेसिपी अच्छी लगती है थाइंक्स पर वाचिंग अगर वीडियो पसंद आए तो चीर एंट पस्बाइक Das बटल कीव सर्व कर दो स्वंद है खाइंक्स पर वीड़ की आप की बहुत आप रेसे थाफ बना का सक्षाइंक्स और नहीं की रेसे आपके जापकर वीड़ की आपके फस्ट वीड़ की रेसे में तो सूंगी पस्ट की बहीं भी और भीड़ की